बारिश के मौसम में अक्सर देखा गया है कि इस तरीके से लोगों के जो पैर के उंगलियों के बीच की जो जगह होती है, उसमें सड़न पैदा हो जाती है। काफ़ी सारे लोगों में ये प्रॉब्लम पाई जाती है। स्पेशली उन लोगों में ये प्रॉब्लम होती है जिनकी उंगलियाँ बहुत सटी सटी होती हैं, उनमें ज़्यादा होती है, लेकिन काफ़ी सारे जो लोग हैं, उनमें अगर दूर दूर भी उंगलियाँ होती हैं तब भी हो जाती हैं। ये एक इन्फेक्शन कह लीजिए है। और कई बार ये बहुत ज़्यादा देर पानी में पैर रखने से वो भी हो सकता है। अगर हम साफ़ सफाई का ध्यान नहीं रख सकते हैं रखते हैं तो उस वजह से भी ये हो सकता है, या फिर किसी भी चीज़ की रिएक्शन या फिर उससे एलर्जी या फिर किसी भी तरीके का इन्फेक्शन, उसकी वजह से भी ये चीज़ें होती हैं। तो आइए इन सब चीज़ों के बारे में हम पूरी जानकारी लेते हैं और एक ऐसा उपाय मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ जिसमें आपको कोई पैसा नहीं खर्चा हो करने वाले हो आप, जिसमें आपका कोई एक रुपया पैसा नहीं खर्चा होगा और बहुत ही आराम से आप इसको, इस रेमेडी को करोगे और एक से दो दिन के अंदर ही आपको रिज़ल्ट जो है वो साफ दिखाई देगा। लेकिन हाँ, उसके लिए आपको बिल्कुल वैसे ही करना होगा जिस तरीके से मैंने इस वीडियो में बताया हुआ है, ताकि आपको बिल्कुल भी परेशानी ना झेलनी पड़े और आप इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं, वीडियो को आधे में छोड़ के चले जाते हैं या फिर वीडियो पूरी नहीं देखते, स्किप कर कर के देखते हैं। दो से तीन मिनट की वीडियो भी अगर आप लोग पूरी नहीं देख सकते हैं तो फिर आप लोग को मैं क्या ही कहूँ। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो वीडियो देख लेते हैं लेकिन वीडियो को उनको पसंद भी आती है, रेमेडी को यूज़ भी करते हैं, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो उन लोगों से हाथ जोड़ के निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपका इसमें कोई भी पैसा नहीं कटने वाला है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो आइए जान लेते हैं होम रेमेडी। तो इसके लिए हमें क्या करना है, आप सबको नीम के बारे में पता होगा। तो नीम कहीं ना कहीं आपको घर के आसपास मिल ही जाएगी, नीम के पत्ते। अगर आपको नीम के पत्ते नहीं मिलते हैं तो आप नीम का तेल बाज़ार में जो कोई भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा, लगभग सौ रुपये के अंदर में ही शीशी मिल जाती है। नीम के पत्तों को आप क्या कीजिएगा, पानी में आप उबाल लीजिए, उनमें आप लगभग आधा घंटा या दस से पंद्रह मिनट अपने पैरों को डाल के बैठ जाइए। इससे क्या हो, होगा कि आपके जो पैर के जो बैक्टीरिया है ना, वो वहीं पे ख़त्म हो जाएंगे। इसके बाद आपको क्या करना है कि थोड़ा सा आपको लेना है नारियल का तेल, यानी कि कोकोनट ऑयल। मतलब लगभग समझ लीजिए कि आपने लिया है दो चम्मच कोकोनट ऑयल, उसमें आपको मिलानी है एक टिकिया कपूर की, ठीक, और उसमें आपको मिलाना है लगभग एक चम्मच नीम का तेल, ठीक। ये तीनों चीज़ें आप मिला के रख लीजिए और इसको आप जब भी जब नीम के पानी में से आप अपना पैर निकालते हो, अच्छे से आपको अपना पैर सुखा के पोंछना है, सुखा लेना है, बढ़िया से सुखा लेना है पाँच मिनट के लिए छोड़ के। उसके बाद ये जो क्रीम है आपने अप्लाई कर लेना है अपने पैरों में। दो दिन बाद इस वीडियो पे आके कमेंट करके ज़रूर बताना आपको कैसा फील हो रहा है। Thank you so much, love you all, bye bye.